Chapter 18 punctuation marks and capital letter. Punctuation यानी कि कहाँ पर हमें कौन सा क्वेश्चन मार्क लगाना है, कहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क लगाना है, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर इस चैप्टर में पढ़ाई जाएंगी। Punctuation marks are symbol that are used in written English language. Some common punctuation marks are full stop और period, question mark and exclamation mark. ये बता रहे हैं हमको यहाँ पे पंक्चुएशन मार्क्स इंग्लिश में पुट किए जाते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज में, ठीक है। तो हम कुछ में फुल स्टॉप यूज़ करते हैं, कहीं में क्वेश्चन मार्क यूज़ होता है, ठीक है, कहीं पे एक्सक्लेमेशन मार्क होता है यूज़। तो वो बता रहे हैं कि वो क्या क्या होता है। फुल स्टॉप को हम लोग पीरियड भी बोलते हैं, ठीक है। फुल स्टॉप और पीरियड ये क्या होता है? A full stop of a period is use as the end of a statement sentence. जब हम सेंटेंस जैसे आई एम अ स्टूडेंट, तो मैंने ये जब सेंटेंस लिखा तो उसके बाद हम लोग फुल स्टॉप लगाते हैं। हम लोग क्वेश्चन आंसर्स लगाते हैं तो हम लोग देखते हैं ना आंसर्स के बाद आंसर में हम लोग ज़रूर फुल स्टॉप का यूज़ करते हैं, ठीक है। उसी तरह ये यहाँ पर हम फुल स्टॉप यूज़ कर रहे हैं। फिर है second is question mark. Question mark, a question mark is used at the end of the question sentence. जब क्वेश्चन सेंटेंस होते हैं उनके एंड में क्वेश्चन मार्क लगाया जाता है। जैसे व्हाट इज़ योर नेम, जब हम क्वेश्चन लिखते हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि हमें क्वेश्चन मार्क पुट करना ही करना है, ठीक। फिर आता है हमारा एक्सक्लेमेशन मार्क। एक्सक्लेमेशन मार्क में क्या होता है? An exclamation mark is used after a word और a sentence that shows happiness और सैडनेस। ये फीलिंग्स को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। जब हम इसमें हम दिखाएंगे कि हम फी हम अच्छा मतलब अच्छा फील कर रहे हैं या बुरा फील कर रहे हैं, तब हम एक्सक्लेमेशन मार्क लगाते हैं। जैसे what a beautiful picture it is, मतलब ये कितनी खूबसूरत सी पिक्चर है, तो हमने यहाँ पे क्या किया, एक्सक्लेमेशन मार्क लगा दिया है। फिर hurray I pass the test, कि मतलब अरे वाह मैं तो टेस्ट पास कर गया हूँ। तो दोनों में क्या है कि हम अपनी खुशी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए हमने यहाँ पर एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज़ किया है, ठीक है। फिर आइए कैपिटल लेटर। कैपिटल लेटर क्या होता है? ये सबको बहुत अच्छे से पता है कि जब भी हम कोई फर्स्ट लेटर लिखते हैं इंग्लिश में वर्ड का, वो हमेशा कैपिटल लेटर में होना चाहिए, ठीक है। जैसे write the name of a person, place, weeks, days and months. ये क्या होता है कि कुछ चीज़ें होती हैं जिनका कि अगर वो बीच में भी आ रही हैं सेंटेंस के तो भी हमको कैपिटल लेटर में लिखना है। जैसे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो चूंकि ये बहुत मतलब हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, तो ये एक पर्सन है जिन जिनका नाम हमें यहाँ पर कैसे करना हो, किसी पर्सन का नाम हो, ठीक है, प्लेस हो, कोई जगह हो, कोई वीक डेज है या कोई मंथ है, तो उसको हमको क्या करना है, उसको हमको आ, क्या बोलते हैं, मतलब कैपिटल लेटर्स में लिखना ही लिखना होता है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए to start a sentence, they are working hard, ठीक है। तो क्या सेंटेंस स्टार्ट किया तो फर्स्ट लेटर हमारा कैपिटल था, ठीक है, तो ये कैपिटल लेटर था, तो हमने यहाँ पर हमारा फर्स्ट लेटर कैपिटल है, उसके बाद हमने सब कुछ यहाँ पर स्मॉल में लिख दिया। फिर write the name of the mountain, rivers, ocean and continents. ये बता रहे हैं कि अब जैसे माउंटेन है, रिवर्स है, कॉन्टिनेंट्स हैं, ओशियन है, इन सब का नाम भी हम कैपिटल लेटर्स में लिखेंगे। Write the name of the festival, festival का नाम भी हम कैपिटल लेटर्स में लिखते हैं। Write the letter of I, I जो है हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं कि वो हमारा कैपिटल लेटर में रहेगा। कैसे, I am doing my homework, ठीक है, तो लिखा एंड आई आर नेबर्स, तो यहाँ पर हमने आई क्या यूज़ कर रहे हैं, हम कैपिटल लेटर्स में यूज़ कर रहे हैं।
क्लास उसके बाद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ आप लोग मुझे, मुझसे जो है गूगल मीट पे इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। Okay class, thank you.